हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel electronics puzzle. दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं decoupling Capacitor के बारे में कि decoupling Capacitor का हम क्यों यूज करते हैं, क्या इसका पर्सपेक्टिव होता है यूज करने का, इसका पर्पस क्या होता है, इसको डिफरेंट आईसीज वगैरह जब हम यूज करते हैं, माइक्रो कंट्रोलर्स वगैरह यूज करते हैं, तो हम decoupling Capacitor को कैसे प्रेफर करते हैं, क्यों यूज करते हैं बेसिकली, तो इसका एडवांटेज क्या होता है, अगर नहीं यूज करेंगे तो क्या दिक्कत आएगी, हमारी आईसीज वगैरह ख़राब होंगी या नहीं होंगी, इन सब के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ मैं आपको एक सर्किट डिज़ाइन करके दिखाऊंगा, उसमें आपको डिटेल में बताऊंगा कि ये कैसे decoupling Capacitor काम करता है और क्यों यूज करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली हमने इसके पिछले वाले वीडियो में कपलिंग Capacitor के बारे में बात किया था, जो कि decoupling Capacitor दो सर्किट को कपल करने के लिए बाय पासिंग एसी सिग्नल वाली, हम एसी सिग्नल को पास करने के लिए कपलिंग Capacitor का यूज करते थे। लेकिन इस वीडियो में आपको decoupling Capacitor और bypass Capacitor के बारे में बताऊंगा। Bypass capacitor basically decoupling capacitor होता है, लेकिन थोड़ा डिफरेंट होता है, वो भी आपको इस वीडियो में मैं आप डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, तो दोस्तों इसके पिछले वाले वीडियो में ना आपको मैंने decoupling Capacitor बताया था कि आपको सिर्फ एसी सिग्नल चाहिए होगा, तो उस केस में क्या होता है कि हम कपलिंग Capacitor का यूज करते हैं और डीसी सिग्नल को ब्लॉक कर देता है। ठीक, अब बेसिकली क्या है ना कि हम जो decoupling Capacitor यूज करते हैं ना, वो एसी जो हमारा डीसी सिग्नल आता है उसमें क्या होता है, कुछ नॉइज़ वगैरह होती हैं, तो उससे हमें स्मूथ अगर सिग्नल चाहिए होता है उस केस में हम decoupling Capacitor का यूज करते हैं। ठीक है, बेसिकली जो हम पावर सप्लाईज वगैरह यूज करते हैं, हमने पाँच वोल्ट की पावर सप्लाई लगा दिया, ठीक है, वहाँ से हमें पाँच पाँच वोल्ट की स्मूथ सप्लाई मिलने के आइडियल केसेस होते हैं। हम आइडियली एज्यूम करके चलते हैं कि पाँच वोल्ट हमें डीसी सप्लाई मिलेगी, लेकिन प्रैक्टिकली क्या होता है, जब हम एस एम पी एस वगैरह डिज़ाइन करते हैं, पावर सप्लाई डिज़ाइन करते हैं, तो उसमें बहुत सारे नॉइजेज होते हैं जो कि इंटरफेरेंस के वजह से क्रिएट हो जाते हैं। ठीक है, कंपोनेंट्स में लॉसेस की वजह से, इन सब की वजह से ये क्रिएट हो जाते हैं, फ्रीक्वेंसी वेरिएशन की वजह से क्रिएट होते हैं। ठीक है, तो ये सारे फैक्टर्स होते हैं। तो बेसिकली क्या होता है कि जैसे हम पाँच वोल्ट का सप्लाई मैंने बनाया, एल डी ओ एक ले लिया जो कि पाँच वोल्ट की सप्लाई बना रहा, तो उसमें क्या होता है कि कुछ ना कुछ नॉइज़ ऐड हो जाएगा, नॉइज़ ऐड हो गया। ठीक, अब मैं क्या करता हूँ कि decoupling Capacitor हमेशा पावर सप्लाई के पैरेलल में यूज करते हैं, तो ये क्या करता है कि डीसी जो सिग्नल है ना वो बिल्कुल पास हो जाएगा, क्योंकि हम जब डीसी सप्लाई यूज करते हैं तो उसकी फ्रीक्वेंसी जीरो होती है। फ्रीक्वेंसी जीरो होने का मतलब ये होता है कि इसका हाई इम्पीडेंस बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। ठीक है, ये मैंने एक बेसिक सर्किट ले लिया। ठीक है, अब मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ कि कैसे ये काम करता है। मैंने एक सिंपल सी सर्किट ले लिया। ठीक, यहाँ पे मैंने डीसी सप्लाई लगा दिया, यहाँ पे decoupling Capacitor लगा दिया, यहाँ पे मैंने लोड, कोई भी लोड आप मैंने लगा लिया। ठीक है, अब यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि बेसिकली वो काम कैसे करता है। ये मैंने पैरेलल में ऐड कर दिया है capacitor, आप देख सकते हो। तो क्या होता है ना कि जब पीछे से हमारी सप्लाई आती है ना, DC supply with some ACs, जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा होती है, इसको नॉइज़ बोलते हैं बेसिकली। तो क्या होता है कि ये जो नॉइज़ होती है ना, वो तो हमें चाहिए, हमें लोड पे चाहिए नहीं होता, हमें सिर्फ डीसी सप्लाई लोड पे चाहिए होता है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने डीसी पावर सप्लाई लगा देता हूँ, और डीसी सप्लाई लगाने के बाद में ये जो capacitor है ना, इसमें जो नॉइज़ है ना, वो नॉइज़ को ये capacitor डिकपल कर देगा, मतलब ये ग्राउंड कर देगा और हमें स्मूथ डीसी सिग्नल मिलेगी, ठीक है। अब इसकी वर्किंग कैसे है मैं आपको प्रैक्टिकली थोड़ा फार्मूला वगैरह लगा के दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करता है। सो बेसिकली होता क्या है, जो capacitor होता है ना, वो एक्चुअली जब डीसी सिग्नल हम देते हैं तो उसकी फ्रीक्वेंसी ज़ीरो होती है। फ्रीक्वेंसी ज़ीरो होने का मतलब कैपेसिटी रिएक्टेंस की वैल्यू इनफाइनाइट हो जाती है, ठीक है। तो इसमें करंट जो ज़ीरो जाता है तो मतलब पूरी की पूरी डीसी सिग्नल आपको वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक। अब क्या होता है कि जो नॉइज़ होती है, नॉइज़ की फ्रीक्वेंसी ना बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो नॉइज़ की फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा होने की वजह से इसका कैपेसिटी रिएक्टेंस ज़ीरो हो जाता है, जो कि करंट जो, जो भी मैक्सिमम नॉइज़ की वजह से करंट होगा वो ग्राउंड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो दूसरे केस में मैंने एक्सी की वैल्यू जीरो हो गई है और करंट मैक्सिमम इस रूट के थ्रू, capacitor के थ्रू पास हो जाएगा, ग्राउंड हो जाएगा। जबकि फ्रीक्वेंसी जब जीरो होगी तो इसमें जो डीसी सिग्नल है वो पास ही नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिक से ये फंडा है, एसी सिग्नल यहाँ से देख रहे हो पास हो जाएगा और डीसी आपको स्मूथ डीसी आउटपुट मिल जाएगी। तो ये काम करता है, ये एसी सिग्नल इधर पास होगा, ये डीसी आपको स्मूथ मिल जाएगा। एसी सिग्नल मतलब बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसीज की होती है, ये बेसिकली एक तरह का नॉइज होता है, यही होता है डिफरेंस, और कुछ नहीं होता। अब मैं दिखाता हूँ कि मेरे सर्किट वगैरह जैसे हम आईसीज वगैरह बनाते हैं तो उसमें कैसे, ये देख सकते हो मैंने यहाँ पे तीन तीन bypass Capacitor लगा रखा है, एक दो तीन bypass capacitor, decoupling capacitor है, और ये मेरे पास एक आईसीज है, ठीक है। इस आईसीज पे देख सकते हो आप आउटपुट से कुछ अदर सर्किट कनेक्टेड, और यहाँ पे मेरी बीसीसी इस आईसी से कनेक्टेड है जो कि इसको सप्लाई दे रही है, ठीक है। और यहाँ पे ग्राउंड ऐड है। तो यहाँ पे तीन तीन capacitor हम क्यों यूज कर रहे हैं, पर्पज़ क्या है, तीन capacitor क्यों यूज कर रहे हैं, एक ही capacitor क्यों नहीं यूज कर रहे हैं। यहाँ पे bypass Capacitor भी यूज कर लिया मैंने, एक इलेक्ट्रोलिटिक decoupling Capacitor भी यूज कर लिया। तो इन सब का पर्पज़ क्या है, एक ही capacitor यूज कर लेते हैं। तो इन सब के बारे में क्या होता है ना कि जैसे नॉइज़ बहुत ज़्यादा आती है ना, नॉइज़ ज़्यादा आने की वजह से हमारी आईसीज वगैरह होती है, मान लो 3.3 वोल्ट की आईसी मैक्सिमम है और उसमें peak to peak value change हो जाएगी, तो ये आईसी हमारी ख़राब हो सकती है, ठीक है। तो इसीलिए हमें नॉइज़ को रिमूव करना होता है ताकि हमारा जो आईसीज वगैरह छोटे छोटे कंपोनेंट्स है वो प्रॉपर वर्क करे, ताकि वो ख़राब ना हो, ठीक है। क्योंकि नॉइज़ तो कभी भी क्रिएट हो सकती है, तो उस चीज़ को रिमूव करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि हमारा जो डिवाइस वगैरह होता है उसका वो ख़राब ना हो। तो इसमें मैंने कुछ bypass Capacitor यूज कर रखा है, तो अब उसको थोड़ी सी हम डिटेल में बात कर लेते हैं कि bypass Capacitor क्या होता है, कैसे यूज। सो ये मेरे पास एक सर्किट है जो कि bypass Capacitor को समझाने के लिए मैंने लिया है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको पाँच वोल्ट की एक सप्लाई दिख रही होगी, एक स्विचिंग आईसी दिख रही है, ठीक है, मॉसफेट इसमें अंदर लगे हैं और गेट पे आपको कंट्रोल सिग्नल जा रहा है, और एक मेरे पास लोड लगा है जो कि पावर एब्जॉर्ब करेगा, पावर कंजम्स करेगा, तो यहाँ पे मैंने लोड लगा रखा है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें क्या हो रहा है कि मैं अगर आइडियली में बात करूँ तो आइडियली मुझे क्या है, पाँच वोल्ट की सप्लाई यहाँ से मिल रही है, मेरा स्विच ऑन हो रहा है और यहाँ से करंट फ्लो करके मेरे को लोड पे मिल रहा है, ठीक है। आइडियली की हम बात करें तो मुझे पाँच वोल्ट की सप्लाई मैं दे रहा हूँ तो मुझे डायरेक्ट पाँच वोल्ट की सप्लाई यहाँ पे जा रही है और यहाँ पे मुझे पल्सेटिंग करंट मुझे मिलते हुए लोड के थ्रू जा रहा है। ये आईसी कंट्रोल हो रही है कंट्रोल गेट कंट्रोल सिग्नल से। तो बेसिकली आइडियली केस में बात करता हूँ तो पाँच वोल्ट की सप्लाई के अंदर ना कोई रेजिस्टेंस होता है, ना जो हमारा वायर्स वगैरह होते हैं ना उनमें कोई रेजिस्टेंस होता है, ना कोई इंडक्टेंस हम कंसीडर करते हैं। आइडियली हम यही एज्यूम करके चलते हैं, और अगर हम आइडियली एज्यूम करके चल रहे हैं तो हमें जो सप्लाई वोल्टेज मिलेगी यहाँ पे मॉसफेट पे, आईसी पे, वो पाँच वोल्ट की प्योर सप्लाई मिलेगी, right. The thing is that कि जब हम आइडियल की बात कर रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकली हम जब सोचते हैं तो प्रैक्टिकली बिल्कुल उल्टा होता है। प्रैक्टिकली के केस में बहुत सारे पैरामीटर्स ऐड हो जाते हैं। जैसे मैं बात करता हूँ, मेरा एक वोल्टेज सोर्स है, उसकी ई एस आर वैल्यू होती है, कुछ रेजिस्टेंस की वैल्यू एग्जिस्ट करती है, कुछ ट्रैक जो हम यूज करते हैं, जो वायर यूज करते हैं उसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है, और हर एक कंपोनेंट, हर एक वायर में इंडक्टेंस होता है, रेजिस्टेंस वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट कुछ ना कुछ वो वैल्यू आ जाती है। जब हाई फ्रीक्वेंसी पे चीज़ें ऑपरेट करवाओगे, हाई फ्रीक्वेंसी का सिग्नल पास करते हो तो इंडक्टेंस कैपेसिटेंस अपना इफेक्ट दिखाते हैं। जैसे मैं पीसीबीज वगैरह की बात करता हूँ, जो हम ट्रैक यूज करते हैं, ट्रैक यूज करते हैं तो उसमें इंडक्टेंस वैल्यू क्रिएट हो जाती है, तो हमें ट्रैक के बीच में मिनिमम डिस्टेंस रखना पड़ता है। वो सारी चीज़ें बहुत डिटेलिंग की बात है। तो रियल वर्ल्ड में ये सारी चीज़ें बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। रियल वर्ल्ड में ये सारी चीज़ें आपको परफेक्ट नहीं मिलती, इसमें कुछ ना कुछ इंडक्टेंस आपको मिल जाएगा, कुछ रेजिस्टेंस वैल्यू मिल जाएगा, जो कि हमारे कंपोनेंट्स आईसीज वगैरह होते हैं वो उस पर काफ़ी इम्पैक्ट डालते हैं, ठीक है। तो उन सबको इम्पैक्ट को हटाने के लिए बेसिकली हम कैपेसिटर्स का यूज करते हैं ताकि हमारे कंपोनेंट्स ख़राब ना हो। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया कि मेरे गेट में मैंने मॉसफेट को ऑपरेट करवाया, ठीक है। मॉसफेट को जैसे मैंने ऑपरेट करवाया, ठीक, मेरा ये मॉसफेट ऑन हुआ, ऑन होते ही मुझे up down high low high low signal मिलेगा, ठीक है, और ये लोड के थ्रू पास होगा और हमें करंट पल्सेटिंग, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो पल्सेटिंग हमें करंट मिल रही है, ठीक है, ऑन ऑफ होता है। जैसे ये ऑन ऑफ होगा, ऑन ऑफ होगा वोल्टेज ड्रॉप जीरो हो जाएगा और करंट हाई फ्लो करने लगेगा। फिर जैसे आप स्विच कराओगे, मतलब ऑन करवाए तो फिर ऑफ करवाओगे तो कुछ ना कुछ वोल्टेज रह जाएगा, जो कि मिनिमम वोल्टेज आप बोलते हो कि हाँ इतना पाँच वोल्ट से कम ड्रॉप हो गया, ठीक है।
अब एग्जैक्ट में क्या होता है कि जैसे पाँच वोल्ट से ऑन ऑफ करते हो ना, तो ये जो इंडक्टेंस की वैल्यू है ना ट्रैक में, ये हाई फ्रीक्वेंसी पे क्या होता है कि ये इसका जो मेन पर्पज होता है इंडक्टेंस का कि ये अगर करंट आप अचानक से चेंज कर रहे हो तो ये चेंज नहीं करने देता। इसके इसके लिए कुछ डिप्स आ जाते हैं। मतलब डिप्स क्या होता है कि जैसे आप तुरंत सडन करंट चेंज करोगे ये चेंज करने नहीं देगा, तो उसके वजह से क्या होता है डिप्स आ जाते हैं, जो कि ऑपरेटिंग, जो कि आपके ऑपरेटिंग वोल्टेज है उससे कम वोल्टेज आपको मिलता है, तो आपकी आईसीज वगैरह सही तरीके से काम नहीं करती है, ठीक है। तो इन सब डिप्स के वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। आप पहले देखते होंगे कि बोर्ड्स में बहुत सारे आईसीज वगैरह लगे होते हैं, तो ये तो ये आपको ब्लू कलर में जो दिख रहा है ये सारे हर एक आईसीज के लिए ये bypass Capacitor यूज किए गए हैं। तो bypass Capacitor क्या करते हैं कि जैसे आपको ये bypass Capacitor लगाते हुए जो डिप्स मिल रहा था ना, डिप्स क्यों नहीं, क्यों मिल रहा था कि आप सडन करंट आप चेंज कर रहे हो तो आईसी को सडन करंट चाहिए ऑपरेट कराने के लिए, ठीक है। तो ये जो capacitor अगर मैं पावर सप्लाई के पैरेलल में लगाता हूँ, मैं आपको अभी लगा के दिखाता हूँ कि या मैं पैरेलल सप्लाई लगाऊंगा तो इसमें क्या होगा कि, कि जैसे आप पैरेलल में आप पावर सप्लाई लगाओगे तो ये जो आपको डिप्स आ रही है, डिप्स क्यों आ रही है क्योंकि आपको सडन करंट चाहिए अचानक से आईसी को ऑपरेट होने के लिए। तो वो काम क्या करेगा capacitor पैरेलल में, वोल्टेज सोर्स के पैरेलल में हम bypass Capacitor लगाते हैं ताकि वो capacitor, ये जो capacitor पूरी तरह से चार्ज हो जाए, ठीक है। अब जैसे ऑन हुआ ऑफ होते हुए इसको करंट ज़्यादा चाहिए होगा, ऑन करने के लिए ज़्यादा करंट चाहिए होगा, तो तुरंत यहाँ से ये करंट सप्लाई कर देगा, वोल्टेज capacitor चार्ज हो जाएगा। फुली चार्ज होने के बाद ये क्या करेगा कि अगर आईसी को अब करंट चाहिए तो यहाँ, यहाँ से करंट ये इंस्टेंट करंट प्रोवाइड कर देगा, ठीक। तो बेसिकली एक काम ये हो गया। अगर हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल पे आप हाई फ्रीक्वेंसी वगैरह सिग्नल पास करा रहे हो तो क्या हुआ कि ये एक बाईपास का काम करेगा। बाईपास का मतलब हाई फ्रीक्वेंसी पे आप ऑपरेट करा रहे हो तो नॉइज़, मान लो हाई फ्रीक्वेंसी की नॉइज़ ऐड हो गई, तो हाई फ्रीक्वेंसी पे क्या होता है कि कैपेसिटिव रिएक्टेंस की वैल्यू कम हो जाएगी, तो जो भी नॉइज़ आएगा उसको ग्राउंड कर देगा, मतलब ये आपको आईसी को इफेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। ये चार्ज होने के बाद तो एक सप्लाई का काम करेगा, हाई फ्रीक्वेंसी की नॉइज़ है तो इसको ग्राउंड की पास करेगा। और दूसरा सबसे बड़ी बात ये है ना कि ये जो पावर सप्लाई आपकी पाँच वोल्ट है ना, ये capacitor उसको बाईपास कर देगा। बाईपास इसलिए करेगा क्योंकि स्टैंड पावर सप्लाई चाहिए। ये आईसीज के बिल्कुल पास में होते हैं, जब भी आप capacitor यूज करते हो बाईपास, ये आईसीज के बिल्कुल पास में होते हैं। पास में इसलिए होते हैं क्योंकि आप इतनी इसलिए पास में रखते हो कि इंडक्टेंस की वैल्यू आप मिनिमाइज कर सको, मतलब इंडक्टेंस की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो उसको आप मिनिमाइज कर सको, कोई भी डिप्स अचानक से ना आए, ठीक है। तो बेसिकली उस पर्पज से हम आईसी के एकदम पास में रखते हैं ताकि इंस्टेंट करंट की ज़रूरत पड़ती है तो ये आपको capacitor तुरंत प्रोवाइड कर देता है। तो बेसिकली ये capacitor उस जगह पर काम करता है और ये जो अपना पाँच वोल्ट का डीसी सप्लाई है ना, इसको बाईपास कर देता है। तो ये फंक्शन होता है डिटेल में कि इसका काम क्या होता है bypass Capacitor का, तो ये काम क्या करता है समझ गए आप, ये पावर सप्लाई को बाईपास करके यहाँ से इंस्टेंट करंट ये ड्रॉ करवा देता है, ठीक है, अगर आईसी को ज़रूरत पड़ती है तो। तो इसका काम होता है। और नॉइज़ वगैरह हाई हाई फ्रीक्वेंसी की नॉइज़ है तो ये इसको बिल्कुल शॉर्ट, एक तरीके से शॉर्ट मान सकते हो, उसके थ्रू ये अपने पाथ के थ्रू ग्राउंड में ग्राउंड को पास करा देता है सिग्नल। तो इसकी वजह से आईसी ख़राब नहीं होती और आईसी बिल्कुल अच्छी तरीके से ऑपरेट होती है और आपको जो सप्लाई मिलती है वो बिल्कुल स्मूथ सप्लाई मिलती है, नहीं कि उसमें कुछ डीसी वगैरह पल्सेट हो रही है, उस केस के आपको सप्लाई नहीं मिलती। तो ये रहा bypass Capacitor का। अब bypass Capacitor हम दो तीन वैल्यूज़ की यूज़ करते हैं, पोलर यूज करते हैं, नॉन पोलराइज्ड यूज करते हैं। तो इतने सारे capacitor क्यों यूज करते हैं इसके बारे में हम डिटेल आगे आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please like share and subscribe कर देना यार चैनल को। electronics puzzle के नाम से आपको चैनल मिलेगा और बेल आइकन को हिट कर देना ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको तुरंत वो नोटिफिकेशन मिल जाए। तो thank you, thank you so much for watching this video. मैंने decoupling Capacitor का लिंक डिस्क्रिप्शन दे, दे दिया है, वहाँ से आपके आप वहाँ से जाके आप देख सकते हो। Thank you, thank you so much.